हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? अब आम का सीज़न आ गया है और आम की recipe ना बनाए तो अच्छा नहीं लगता है ना। आम कच्चा हो या पक्का हो, कुछ ना कुछ तो बनाना ही है। लेकिन अगर आपके पास बनाने के लिए टाइम ना हो या फिर ज़्यादा मेहनत करने का मन ना करे, क्योंकि गर्मी भी बहुत ज़्यादा है ना, तो आप ये वाली recipe ज़रूर ट्राई करना। ये बहुत ही जल्दी से बन जाती है, बहुत ही बनाने में आसान है, ज़्यादा कोई मसाला वगैरह नहीं लगता और मेहनत तो बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ मैंने क्या किया है, सबसे पहले मैंने लिया है kaccha aam. तो kacche aam को मैंने पील कर लिया। पील करने के बाद मैंने इसे गोल गोल टुकड़ों में कट कर लिया। आप चाहें तो अपने पसंद के किसी भी शेप पे कट कर सकते हैं, इसके बारीक टुकड़े कर सकते हैं या फिर इसके लंबे लंबे स्लाइसेस भी कर सकते हैं। तो मैंने इसके गोल गोल पीसेस कट करके इसके सारे बीज निकाल लिए। इसे मैंने छीलने से पहले ही वॉश कर लिया था। अगर आपने वॉश नहीं किया है तो आप इसे कट करने के बाद भी वॉश कर सकते हैं। अब मैंने एक तवा लिया है, इसमें मैंने तेल गरम किया। तेल बिल्कुल तेज़ गरम हो जाने के बाद हमने जो आम के पीसेस कट किए हैं वो हमें इसमें रखना है और ऊपर से थोड़ा सा नमक और पानी डाल देना है। नमक हमें इसलिए डालना है कि ये जल्दी गल जाएगा और पानी इसलिए डालना है कि ये नीचे से चिपक ना जाए। इसके बाद मैंने इसे पाँच मिनट तक के लिए ढककर पकाया। अब मैंने इसे चेक कर लिया कि ये गल गया है या नहीं, तो ये बिल्कुल अच्छे से गल चुका था। इसे चेक करने के लिए मैंने इसमें चाकू लगा कर देखा था, तो चाकू बिल्कुल आराम से अंदर जा रही थी, मतलब ये अच्छे से गल चुका है। फिर मैंने आम के सारे पीसेस को पलट लिया और थोड़ा सा तेल डालकर फिर से दो मिनट के लिए ढककर पकाया। अब मैं इसमें कुछ स्पाइसेस डालूंगी। सबसे पहले मैंने डाला धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। सारे मसालों को मैंने ऊपर से स्प्रिंकल किया और सारे पीसेस को मैंने पलट दिया। इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी फिर से डाला ताकि मसाले ना जल जाएं। और मसालों को अच्छे से मिक्स करने के लिए मैंने इसे दो से तीन बार पलट पलट कर अच्छे से मिक्स कर लिया। अगर आपको लगे कि मसाले बीच बीच में जल रहे हैं तो इसमें आप थोड़ा सा पानी या फिर तेल छिड़क लें, जिससे कि मसाले भी नहीं जलेंगे और आम भी नहीं जलेगा। अगर आप इसे हल्का सा मीठा करना चाहते हैं तो आप इसमें शुगर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मेरे घर में किसी को मीठा पसंद नहीं है इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। लास्ट में हम इसे एक मिनट के लिए फुल फ्लेम में पकाएंगे, जिससे कि ये अच्छे से सोक हो जाएगा और हमारे kacche aam ka instant achar बनकर रेडी है, या फिर आप इसे सब्जी भी बोल सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.